Hello guys, how are you all? Welcome back to my channel. Hopefully आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे, सेफ होंगे। तो आज मैं लेके आई हूँ आप सभी के लिए Instant suji की idli, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है और जिनके घर में बच्चे हैं तो उनके लिए तो ये एकदम से बहुत ही परफेक्ट है। तो चलिए आज मैं आपको बनाना सिखाती हूँ instantidli, जो कि बहुत ही परफी बनती है और खाने में भी बहुत ही लाजवाब बनती है। तो चलिए यहाँ पे मैंने लिया है एकदम Suji, दो कटोरी Suji ली है। उसी के साथ मैंने यहाँ पे आधा कटोरी दही लिया है और उसी के साथ मैंने नमक और सोडा और थोड़ा सा तेल लिया है। तो यहाँ पे देखिए, आप देख ही पा रहे होंगे कि जो Suji को है यहाँ पे मैंने उसको दही डाला है। तो उसमें दही को आपको थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है। उसके बाद आप उसको अच्छे से मिक्स करते रहिए। तो पानी आपको क्या करना है, एक बार में नहीं डालना है, आपको अच्छे से उसको पानी को थोड़ा थोड़ा करके डालना है, क्योंकि हम लोग को रनी स्ट्रक्चर नहीं चाहिए एकदम से। ओके, आपको एकदम जितना ज़रूरत है उतने ही आप बार बार लगे तो बार बार पानी डालिए, बट एकदम आपको बस थोड़ा थोड़ा ही करके डालना है। तो अभी आप देख ही पा रहे होंगे कि मेरे को थोड़ा फिर से पानी की ज़रूरत पड़ रही है, तो मैं यहाँ पे फिर से पानी ऐड कर रही हूँ, क्योंकि Suji क्या होता है ना, वो पानी बहुत लेता है। तो अभी आप देख ही सकते होंगे इसका ये परफेक्ट, परफेक्ट जिसको बोलते हैं ना, इसका ये परफेक्ट इसका कंसिस्टेंसी है, जो कि हमको idli के लिए एकदम से परफेक्ट बनने वाला है। ना ही ये रनी है और ना ही ये, इसको हम करीबन आधे घंटे के लिए रेस्ट में रखते हैं। उसी के साथ मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ, थोड़ा सा पानी गर्म कर रही हूँ। तो अब मैंने यहाँ पे डाल दिया है इनो। तो इनो डालने के बाद थोड़ा सा इसको हम थोड़ा सा just for the within of seconds इसको हम छोड़ देते हैं। और अब मैंने ऐड किया है यहाँ पे, क्या कर रही हूँ ना, जितने भी हमारे सब idli के सांचे होते हैं उसमें मैं तेल लगा रही हूँ। तेल देख ही पा रहे होंगे कि ना के बराबर है, जस्ट फॉर थोड़ा सा ही। अब मैं इसमें जितने भी सब idli हैं हमारे, अब मैं इसको अच्छे से ऐड कर रही हूँ। ऐड करने के बाद आप देख ही पा रहे होंगे, आपको इसको पूरी तरह एकदम से मतलब भरना नहीं है, जितना भर सकें ताकि वो जो फूलने के बाद वो idli का अच्छा सा वो शेप दे सके। अगर आप पूरा ऊपर तक करेंगे तो वो नहीं होगा। तो अभी आप देखिए कि एकदम से मैंने अच्छे से उसको रख दिया है। जस्ट फॉर द थ्री मिनट्स देखेंगे, थ्री मिनट्स के बाद ये बन के पूरी तरह तैयार होगा। तो अब हमारा थ्री मिनट्स हो चुका है। तो अब अब मैं देखती हूँ, देखिए यहाँ पे मैं टूथपिक से इसका टेस्ट करूँगी। तो आप देखिए टूथपिक में एक भी निशान नहीं है, तो इसका मतलब हमारी जो idli है वो बनके तैयार है। तो just for the within of seconds इसको हम थोड़ा सा ठंडा करते हैं।
और ठंडे होने के बाद ही हम इसको निकालते हैं। अगर आप गरम-गरम निकालेंगे ना तो वो टूटने का उसका डर रहता है। So look at the shape and इसका परफेक्टनेस देखिए, कितना मस्त शेप आया है और कितनी झटपट से बनी है। तो देखिए मैं आपको फिर से और एक बार एक बार स्पून से भी आपको दिखा देती हूँ कि कितने आसान तरीके से ये कट जा रहा है और कितना अच्छा लग रहा है ये। तो होपफुली आपको ये Idli का जो शॉर्ट सा वीडियो जो मैंने आपके लिए बनाया है वो बहुत ही आपको पसंद आया होगा और कुछ टिप्स और ट्रिक्स के साथ मैंने आपको बताया है, तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। And do hashtag me on my Instagram Sonam ki pathshala. So देखिए अभी मैं आपको फिर से दिखा दे रही हूँ, इसका शेप देखिए, इसका परफेक्टनेस देखिए कितना अच्छा लग रहा है। So thank you for watching my channel. Bye bye.